पर ये मोबाइल लोन एप्लीकेशन है इंस्टा मनी। अगर इसके डाउनलोडर्स की आप बात करेंगे तो लगभग इस मोबाइल loan app को अभी प्रेजेंट टाइम में जब भी मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं तो 10 लाख से भी अधिक लोगों ने डाउनलोड किया है। अगर बात की जाए इस मोबाइल लोन एप्लीकेशन को टोटल रिव्यू कितने मिले हैं, लगभग 1 लाख लोगों ने इस मोबाइल loan app को रिव्यू दिए हैं। अगर बात करेंगे आप इसकी रेटिंग की तो इसकी जो रेटिंग है वो 4.0 की है। ज़्यादा अच्छी तो नहीं कह सकते, बस ठीक ठाक है, नॉर्मल है। अगर बात करेंगे आप इसके अबाउट सेक्शन की तो ये अपने अबाउट सेक्शन में क्लियर लिखती है अगर कोई व्यक्ति यहाँ से लोन लेना चाहता है तो उसको कम से कम लोन जो मिलेगा वो 5000 का और अधिकतम जो लोन मिलेगा आपको पच्चीस हज़ार रुपये का। अगर समय अवधि की आप बात करेंगे इक्यानवे दिन से लेकर के 150 दिन के लिए ये लोन देने का दावा कर रही है, कम से कम इक्यानवे दिन और अधिकतम 150 दिन। अगर आप बात करेंगे इस मोबाइल लोन एप्लीकेशन पे आपको इंटरेस्ट रेट कितना पे करना पड़ेगा तो आपको 24% से लेकर के 36% तक का इंटरेस्ट रेट यहाँ पर पे करना पड़ेगा। यहाँ पर मेरे पास में बहुत सारे ईमेल्स आए हुए हैं व्यक्तियों के कि ये मोबाइल लोन एप्लीकेशन फर्जी है, ये मोबाइल लोन एप्लीकेशन फ्रॉड है। जब हमने इसकी पूरे तरीके से तहकीकात की तो हमने पाया ये जो मोबाइल लोन एप्लीकेशन है पूरे तरीके से वैसे तो जेन्युइन है क्योंकि ये आरबीआई से रजिस्टर्ड है। मेरे पास में जो ईमेल आए व्यक्तियों ने कहा ये एप्लीकेशन फ्रॉड है, तो मैंने जानना चाहा कि इन्होंने किस आधार इस एप्लीकेशन को फ्रॉड कहा है, किस आधार पर मुझे मेल किया। मैंने इनसे कहा कि आप प्रॉपर ईमेल सेंड करें, तो इन्होंने बताया इनका जो सिविल स्कोर है वो बेहतर नहीं था और इनके पास में किसी प्रकार का कोई भी इनकम का प्रूफ नहीं था। अप्लाई किया, इनसे पूरे तरीके से दो सौ रुपये का चार्ज ले लिया गया और इन्हें किसी प्रकार का कोई भी लोन नहीं मिला। तो इनको लगा ये पूरे तरीके से फर्जी है और फ्रॉड है। लेकिन ये लोन किनको देती है? ये लोन उन्हीं व्यक्ति को देती है जिनके पास में इनकम का प्रूफ हो, उसके अकाउंट में मिनिमम सैलरी बारह पंद्रह हजार रुपये आनी चाहिए, तब जाकर के आपको ये लोन वगैरह प्रोवाइड कराएगी, अन्यथा आपको ये लोन नहीं देगी। बहुत सारे व्यक्ति इसका देखते हैं, जैसे अबाउट सेक्शन आप देख पा रहे होंगे साइड में कि ये जो क्रेडिट हिस्ट्री की रिक्वायरमेंट नहीं मांगती कि आपका क्रेडिट हिस्ट्री नहीं चाहिए इसको, बट इसको इनकम प्रूफ चाहिए। जो सैलरीड होते हैं उनको ये इजीली लोन दे देती है। अब आप में से बहुत सारे ऐसे व्यक्ति होंगे जो यहाँ पर दो सौ रुपये दे चुके हैं, लेकिन आप जब भी किसी भी एप्लीकेशन पर अप्लाई करते हैं उसकी पॉलिसीज़ को ज़रूर पढ़ें, उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस को ज़रूर पढ़ें, तभी जाकर के आप किसी को ऐसे पेमेंट वगैरह करके दें, राइट। अगर आप किसी भी एप्लीकेशन पर ऐसे ही ईजिली पेमेंट कर देंगे विदाउट कुछ पढ़े हुए तो आप उसकी पॉलिसीज़ को नहीं जान पाओगे। वैसे तो एक्चुअल में जो मैं आपको बताऊं, अगर कोई भी कंपनी किसी प्रकार का आपको कोई प्रोडक्ट नहीं दे रही है, कोई सर्विस नहीं दे रही है, आपसे चार्ज ले रही है, पूरे तरीके से गलत है। अब दो सौ रुपये के जो भी मतलब आप पेमेंट करते हो उसके बिहाफ पर इसने आपको क्या दिया है क्या नहीं दिया, ये तो आपसे बेहतर कोई नहीं जान सकता। इस केस में आप एक काम कर सकते हैं, जो भी व्यक्ति हैं जिन्होंने दो सौ रुपये पेमेंट दी है इनको, वो व्यक्ति इनकी इंस्टेंटली कंज्यूमर फोरम में जाकर के शिकायत भी करें। शिकायत करेंगे तो आपको पूरे तरीके से एडवाइस भी मिलेगी। अब कंज्यूमर फोरम आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको सही नहीं मिलेगा, बहुत सारे कंज्यूमर फोरम की वेबसाइट खोल करके बैठे हैं फर्जी। आपको नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन पर शिकायत दर्ज करनी है, वो आपको एकदम एक्चुअल में जो आपको करना चाहिए वो बताएंगे, राइट। वो आपके लिए एक बेहतर सॉल्यूशन होगा। लेकिन आप ऐसा बिल्कुल ना करें, मैं ये एप्लीकेशन वालों को भी कह रहा हूं और आपको भी कह रहा हूं। देखिए, आप ऐसे बगैर सोचे समझे अप्लाई न करें, आपको काफ़ी दिक्कत हो सकती है। भाई दो सौ रुपये आप दे रहे हैं, बताओ दो सौ रुपये कोई छोटे बात नहीं है, दो सौ रुपये बहुत ज़्यादा है एक आम व्यक्ति के लिए, जो भी व्यक्ति मतलब मजदूरी करता है लाइक, उसके लिए बहुत ज़्यादा होते हैं दो सौ रुपये। और इतनी आसानी से ये लोन आपको नहीं देते, प्रॉपर तरीके से आपसे ये आ, मतलब कलेक्ट करते हैं, इनकम का जो प्रूफ होता है उसको पूरे तरीके से वेरीफाई करते हैं, इंटरनेट बैंकिंग वगैरह से भी ये वेरीफाई करते हैं। तो इस केस में इसको हम फ्रॉड तो नहीं कह सकते, राइट। अब आप में से बहुत से ऐसे व्यक्ति हैं जो कि लोन ले चुके हैं, सैलरी वगैरह उनको प्रॉपर मिल रही है, आ, उनको लोन दे दिया है इन्होंने, उनको लग रहा है कि एप्लीकेशन ये फ्रॉड है, फर्जी है, ठीक। मैं आपको बताना चाहूँगा एप्लीकेशन फर्जी नहीं है। अगर आप पैसा नहीं देंगे तो आपका सिविल स्कोर ये हैम्पर करेगी करेगी, क्योंकि बहुत से ऐसे व्यक्ति हैं जो कि पैसा इनका नहीं दिए हैं। तो insta money mobile loan app को लेकर के मैं यही कहना चाहूँगा, आप कंज्यूमर फोरम का सहारा ले सकते हैं और इस पर अगर कोई व्यक्ति अप्लाई करना चाहता है तो वही व्यक्ति अप्लाई करे जो व्यक्ति ऑलरेडी सैलरीड है और जिसके अकाउंट में सैलरी आ रही है। मत करो आप ऐसा काम। इंस्टा मनी से भी मेरा यही रिक्वेस्ट है। ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है, आप इस वीडियो को लाइक करके जा सकते हैं, अच्छा नहीं लगा है वीडियो को आप डिसलाइक करके जा सकते हैं। किसी प्रकार का कोई सुझाव देना चाहते हैं आप मुझे ईमेल के जरिए दे सकते हैं, Comment के जरिए दे सकते हैं, ट्विटर के जरिए दे सकते हैं। मैं अपने कंटेंट को दिन प्रतिदिन बेहतर करने का पूरा प्रयास करता हूं। जो भी आपके ईमेल्स आते हैं, जो भी आपके कमेंट्स आते हैं, मैं उनको रीड जरूर करता हूँ। और गाइज, अगर आप किसी भी मोबाइल लोन एप्लीकेशन के रिगार्डिंग वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे ईमेल के जरिए सूचना दें, प्रॉपर डिटेल दें उस एप्लीकेशन की, और ट्विटर के जरिए भी सूचना दे सकते हैं। बाकी चलिए मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें। मैंने अपने सभी सोशल मीडिया अकाउंट के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, आप मेरे सभी सोशल मीडिया अकाउंट्स पर मुझे फॉलो कीजिएगा। मेरा एक टेलीग्राम पर भी चैनल है जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो दूंगा ही दूंगा, साथ ही वीडियो के पिन Comment सेक्शन में भी दे दूंगा, आप उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।